हेलो, नमस्ते, स्वागत है आपका TOTS and MOMS में। मेरा नाम है कविता। आज हम बात कर रहे हैं शिशुओं के Teething के बारे में, जब उनके मुंह में दांत निकलेगा और कितना, अ, कितने दांत आएंगे उनके, और, अ, देखभाल कैसे किया जाए, सिम्टम्स या Signs जिससे हमें पता चले कि उनके दांत निकलने वाले हैं, और Structure के बारे में भी थोड़ी जानकारी रखेंगे क्योंकि हमें पता रहना चाहिए कि कि-, कितने दांत आएंगे और कैसे आएंगे, क्या-क्या इन्हें कहा जाता है। अ, अ, अगर हमें पता चलेगा तो हम उसके बारे में डॉक्टर से बात कर पाएंगे। अगर थोड़ा भी इधर-उधर हो रहा है तो हमें पता रहेगा। तो इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो ये सब जानकारी मिलेगी। इस वीडियो का दूसरा भाग हम पोस्ट करेंगे जिसमें हम बात करेंगे, अ, Teething रेमेडीज़, मतलब बच्चे को जब दांत आता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, तो उस समय पे क्या करना चाहिए। और दूध पीते बच्चे स्पेशली, अ, ब्रेस्ट फीडिंग, अ, करते हैं तो, अ, माएँ बहुत चिंतित हो जाती हैं कि वो काट ना ले, तो क्या करना चाहिए उस वक्त में वगैरह दूसरे भाग में बात कर रहे हैं। तो हमारा अगला वीडियो तब देखना मत भूलिएगा। आज का वीडियो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जानेंगे पहला दांत बच्चे को कब आ सकता है। तो ये स्टैंडर्ड गाइडलाइन है। स्टैंडर्ड गाइडलाइन का मतलब अगर हम कोई रिसर्च करते हैं हज़ार बच्चों के ऊपर, तो हज़ार बच्चों में एटलीस्ट, अ, 600-700 बच्चों का ये रहता है रेंज। तो वैसे फॉलो किया जाता है स्टैंडर्ड गाइडलाइन। ऐसे नहीं कि सारे बच्चों का इसी, अ, प्लान या इसी फेज़ में आता है, बट अगेन, अ, इसे कहते हैं स्टैंडर्ड। वेट चार्ट के बारे में बात करें, हाइट चार्ट के बारे में बात करें, तो सब का ऐसे ही रहता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि कोई बच्चा उससे थोड़ा इधर-उधर है तो बच्चे में कुछ प्रॉब्लम है। Don't worry on that. अभी छः महीने से, अ, बच्चे को तीन साल तक भी आ सकता है, ये मिल्क टीथ कहा जाता है इसे। और, अ, बच्चे का पहला दांत ना तीन महीने में भी आ सकता है कभी कभार। कभी, अ, बच्चा जब, अ, जन्म लेता है तभी, अ, मुंह में अगर आप चेक करेंगे तो थोड़े से आपको, अ, दिख सकता है। कोई कोई बच्चे ऐसे भी होते हैं। और कभी कभार बच्चे का दांत, अ, एक साल के बाद भी नहीं आता है, तो थोड़ा बहुत तब आपको चेक करना, चेक करने की ज़रूरत रहेगी, वरना, अ, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। एक साल के ऊपर भी नहीं आ रहा है तो एक बार अपने, अ, बच्चे के पीडियाट्रिक डेंटिस्ट जिन्हें कहा जाता है उनके साथ मिलके आप बात कर लीजिएगा। ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि बच्चों में बीस दांत आते हैं, तो पहले उनका एज जो रहता है छः महीने से, अ, तीन साल तक जो भी दांत आते हैं उन्हें मिल्क टीथ कहा जाता है। Milk teeth, baby teeth, temporary या प्राइमरी टीथ कहा जाता है इन्हें, क्योंकि ये बाद में जाके गिर जाते हैं। जब बच्चा छः साल तक का होता है तो ये सब गिर के, अ, चौदह साल, अ, तक, अ, की उम्र तक बच्चे को जो दांते आते हैं उन्हें परमानेंट टीथ कहा जाता है।
अभी दांत कैसे उगते हैं? बच्चों के गम्स जो रहते हैं उससे अंदर से जो भी दांत दिखता नहीं है हमें, वो इस प्रोसेस में बाहर आता है। तो थोड़ा फूल जाता है स्किन वहाँ पे और थोड़ा सा रेडिश भी हो जाता है और बहुत दर्द होता है बच्चे को, क्योंकि एक स्किन की जैसे जो भी वहाँ पे रहती है गम्स, वो टेर ओपन होके वहाँ से दांत आना है। तो ये रहता है प्रोसेस टीथ एरप्शन का। अभी बच्चा बहुत कारणों से रोता है, पर Teething कैसे पता चलेगी कि दांत आ रहा है बच्चे में इसीलिए बच्चा रो रहा है? तो थोड़े बहुत ज़्यादा और सिम्टम्स या Signs मैं बताऊंगी। Signs जैसे बच्चा बच्चे के मुंह से बहुत सलाइवा आ रहा है, ड्रूलिंग बहुत कॉमन हो जाती है और बच्चा हर चीज़ में रोता है, क्रैंकी जैसे रखता है रहता है, डिस्कम्फर्ट उसका लेवल इंक्रीज़ हो गया है, खाना कम खाता है और इधर उधर की चीज़ें जो भी मिलती है उसे लेके मुंह में डालता है, चबाने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है और कानों को कभी कभार उसे इरिटेशन होने की वजह से ऐसे टच करता है या स्क्रैच करता है, तो ऑब्जर्व कीजिए, क्योंकि जॉ लाइन का जो भी चेंजेस हो रहा है यहाँ पे मुंह में, उसकी वजह से वो भी हो सकती है। और बच्चा सो नहीं पा रहा है, बहुत भूख के कारण इरिटेट भी हो रहा है, क्योंकि उसके मुंह के अंदर इतना दर्द होता है। आप ही सोचिएगा, जब हम थर्टी इयर्स के नज़दीक आते हैं तो विजडम टीथ आती है पीछे, तो वो जो रहता है इतना प्रॉब्लम हो जाता है हमें ही, हम ही फीवर आ जाता है कभी कभार, हम ऑफिस से छुट्टी ले लेते हैं। तो बच्चों में भी ऐसे ही बहुत दर्द होता है, क्योंकि एक बार में तीन साल में उनके बीस दांत उगने हैं, तो इस प्रोसेस में बहुत ही दर्द होता है बच्चे को। तो जस्ट ऑब्जर्व these signs, और उसके लिए क्या करना है हम बाद में बात करेंगे। अभी हमने बात किया कि ये परमानेंट टीथ नहीं है, पर देखभाल क्यों ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ है, ये जो ऊपर का प्राइमरी टीथ या जो हमें दिख रहा है मिल्क टीथ, उसके अंदर है परमानेंट टीथ, है ना। तो अगर इसका प्लेसमेंट ठीक तरह से नहीं हुआ तो बाद में उसका भी परमानेंट टीथ भी वैसे ही आ जाएगा, उसी जगह पे वैसे ही आ जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा ध्यान बरतने की ज़रूरत है। इधर उधर कुछ लगा आपको तो एक बार डॉक्टर को मीट करके पूछ लीजिएगा, बेहतर है। और स्पीच का प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि अगर आप ऑब्जर्व करेंगे छोटे बच्चे या बड़े बूढ़े जिनके दांत गिर चुके हैं, वो उनका जो प्रोनाउंसिएशन रहता है वो ठीक नहीं रहता है, क्योंकि दांत नहीं सपोर्ट करते। तो दांत स्पीच कंसर्न में बहुत मान्यता रखता है। और एक और चीज़ है कि आपने अगर डी के होने दे दिया, अभी बहुत ज़्यादा स्वीट दे दिया, सोच रहे हैं कि वैसे भी इसे गिरना है, तो ये अंदर तक भी जाके डैमेज कर सकता है। ऊपरी हिस्सा ही हमारा डीके नहीं हुआ है, ऑब्वियसली अंदर तक टच होगा ना, अंदर की जो दांत है उसे भी डैमेज कर सकता है। तो इसीलिए ध्यान में रखिएगा कि बच्चों को ज़्यादा स्वीट चॉकलेट वगैरह ना दें। और आखिरकार अभी हमारा ओरल हेल्थ, अभी मुंह का हिस्सा जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हम जो भी खाना खाते हैं यहीं से हमारे पेट के अंदर आना है। अगर ये स्वच्छ नहीं है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो ऑब्वियसली हमारा पेट, हमारा सिस्टम भी बिगड़ जाता है। डाइजेस्टिव हेल्थ स्पेशली बच्चों में बिगड़ जाने के चांसेस रहते हैं। तो इसीलिए जो भी दांत आते हैं, पहला मिल्क टीथ भी हो, आपको उसमें बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। अभी टीथ प्लेसमेंट, कहाँ कहाँ कैसे दांत आता है, जनरल नॉलेज है, थोड़ी जानकारी रखे तो अच्छा है, क्योंकि एटलीस्ट हम ऑब्जर्व कर पाएंगे, कुछ गलत हो रहा है तो डॉक्टर को बता पाएंगे, जाके मिल पाएंगे। एटलीस्ट प्रॉब्लम कैसे हमें पता चलेगा अगर हमें उसका करेक्ट स्ट्रक्चर ही नहीं पता है। तो इसीलिए I am just giving you a small glimpse. तो आ, हमारे दांत जो बच्चे के पहले आते हैं मिल्क टीथ, वो 20 होते हैं और 20 में पाँच सेट होते हैं। ओके, हर एक सेट में चार चार दांतें, तो five into four twenty teeth all together. तो ये वैरायटी क्या क्या है हम इन डिटेल एक चार्ट को देख के समझेंगे। सबसे पहले होता है ये सेंट्रल इंसीजर, जो कलर आपको दिख रहा है उसे देखिएगा, रेड कलर में जो है वो छः महीने से बारह महीने तक आ सकता है और नीचे दो दांत ऊपर दो दांत मिला के ये चार का एक सेट हो गया central incisor. Next in orange आप देखेंगे लैटरल इंसीजर, इसका हिंदी नाम मुझे नहीं पता है और आजकल डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो भी हिंदी या रीजनल लैंग्वेज में नहीं बात करते, तो I think it's okay to know it in English only. तो नाइन टू थर्टीन मंथ्स ऊपर में जो लैटरल इंसीजर आता है वो ऊपर तब आएगा एंड टेन टू सिक्सटीन मंथ्स नीचे आ सकता है और बाद में आएगा फर्स्ट मोलार, उसके बगल में ही नहीं आता। First molar thirteen to nineteen months में आ सकता है ऊपर और नीचे फोर्टीन टू एटीन मंथ्स। ये भी एक एवरेज गाइडलाइन है, सब बच्चों का ऐसे ही आता है नहीं होता, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है। कभी कभार दो दांत इकट्ठे आ सकते हैं, कभी कभार एक ही दांत टाइम पे नहीं आ सकता, तो ऐसे चेंजेस रहेंगे डेफिनेटली। कैनाइन टीथ जो चबाने में या काटने में बहुत मदद करता है, बहुत शार्प रहता है और ये आता है अराउंड।
Seventeen to twenty three months और sixteen to twenty two months ऐसे। और बाद में आएगा फाइनली सेकेंड मोलार जो twenty five to thirty three months ऊपर और twenty three to thirty one months नीचे। ये सब एक structure रहता है, जैसे आप हर एक सेट में देखेंगे तो ऊपर दो नीचे दो के सेट आते हैं और टोटल चार दांतें एक सेट में हैं और पांच का जो भी वैरायटी है यहाँ पे आपने पढ़ लिया कि सेंट्रल इंसिजर, लैटरल इंसिजर, बाद में फर्स्ट मोलार, बाद में कैनाइन और आखिरकार आता है सेकेंड मोलार। आज के वीडियो में फाइनली हम बात करेंगे मिथ अराउंड बेबी Teething. बच्चे का दांत जब आता है, बहुत सारे अफवाहें हैं, इधर उधर की बातें हैं कि बच्चे का पेट में कुछ प्रॉब्लम है, बच्चे को भगवान ने कुछ श्राप दे दिया है कि इतने जल्दी दांत आ गए वगैरह वगैरह। तो पहली चीज़ मैं बात करूँगी, मिथ जो है वो इन जनरल कोई विश्वास करता है पर वो बेबुनियाद विश्वास होता है, इसीलिए उस चीज़ को मिथ कहा जाता है इंग्लिश में। अभी बच्चे को अगर दांत आ रहा है थोड़ा देर थोड़ी देर से, इधर उधर थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इट्स एब्सोल्युटली फाइन। जल्द ही आ गया बच्चा, जब जनता है तभी किसी बच्चे के मुंह में दांत है, तो भी डरने की ज़रूरत नहीं है। कब आपको एक बार डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, जब एक साल हो गया फिर भी बच्चे के मुंह में दांत नहीं आया तो कैल्शियम डिफिशियंसी या थायराइड इश्यूज नहीं है, इन चीज़ों को रूल आउट करने के लिए एक बार डॉक्टर से मिल ले, काफ़ी हो जाएगा। और बहुत जनरल या कॉमन थॉट होती है हमारी कि दांत आ रहे हैं तो लूज मोशन ज़रूर होगा। दांत आने के दर्द से फीवर हो सकता है, पर दांत के वजह से लूज मोशन नहीं होता है। इस टाइम पे बच्चा अनहाइजीनिक कुछ इधर उधर की मुंह में डाल लेता है और उसका जो भी फूड इन्फेक्शन कैसे होता है, जब हम गलत कुछ खा ले, कुछ पड़ गया था खाने के अंदर तब होता है। वैसे ही बच्चे को इन्फेक्शन की वजह से पॉटी ज़्यादा होती है, डायरिया हो जाता है। और आखिरकार मिल्क टीथ है, ये पहला बच्चे का दांत है, जाने दो, कुछ भी खाने दो, वैसे भी गिर के अच्छा टीथ आने वाला है, बाद में दांतें अच्छे ही हो जाएंगे, टेंशन ना लो, स्वीट खा लो, मिठाई खा लो या फिर चॉकलेट खा लो, कुछ नहीं होगा। ऐसे सोचना ही गलत है, क्योंकि परमानेंट टीथ डैमेज हो जाएगा, जो भी बाद में आ रहा है उसमें भी हर वक्त हर बार डीके के इश्यूज दिखते रहेंगे। तो ये था एक पार्ट दांतों के बारे में, बच्चे के दांत कब उगते हैं वगैरह। बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए टू पार्ट्स में मैंने डिवाइड किया है। एक दिन के बाद मैं फिर से इसका दूसरा भाग पोस्ट करूंगी, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अपडेट मिले आपको इस वीडियो का। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जाके लाइक बटन दबाइएगा। कोई कमेंट्स है, सजेशंस है इम्प्रूवमेंट के बारे में तो लिखना मत भूलिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं अच्छे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार और बाय बाय।